बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com जिन लोगों का जन दिन 30 जुलाई को है उन्हें हम सब की तरफ से जन दिन की हार्दिक शुब काम नाएं आने वाले वर्ष में आपके करियर में भी बदलाव दिख रहा है और जहां आप रहते हैं जिस शहर में काम करते हैं वहां से भी बदलाव दिख रहा है करियर में और स्थान में बदलाव होगा विवाह और संतान से जुड़ी हुई जो आपकी इक्षाएं हैं वो इक्षाएं निश्चित रूप से पूरी हो जाएंगी स्वास्त की स्थिती आपकी कुल मिला जुला कर ठीक रहने वाली है ये संभावना आपके आने वाले साल में दिख रही है लेकिन जो आपके घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनके स्वास्त का आपको ध्यान आने वाले साल में रखना होगा क्या करेंगे आने वाले वर्ष में पूरे साल भर अगर आप भगवान शिव की पूजा करें शिव जी को जल चड़ाएं नमा शिवाय का जब करें तो आने वाला वर्ष आपके लिए और भी बेहतर होगा आज की जिग्यासा है कि क्या सावन के शनिवार बहुत महत्तोपून होते हैं बहुत विशेश होते हैं देखिए सावन के शनिवार को संपत शनिवार कहा जाता है यानि धन और संपत्ति देने वाला शनिवार अगर आप सावन के शनिवार पर शनिदेव की पूजा करते हैं तो इससे धन और संपत्ति दोनों प्राप्त होती है सावन में शनी की पूजा करने से साल भर शनी पूजा की जरूरत नहीं पड़ती दो मौके ऐसे होते हैं एक शनी जैनती पर अगर आपने शनी की ठीक से पूजा की तो आपको आगे जरूरत नहीं पड़ेगी और अगर आपने सावन में शनी की पूजा की, तो भी आपको साल भर शनी पूजा की आउशकता नहीं पड़ेगी सावन के शनीवार पर किसी भी निर्धन व्यक्ति को अन्न का या भोजन का दान जरूर करिये सावन के शनिवार अपने आप में बड़े महत्वपूर होते हैं और अगर आप ऐसा करते हैं सावन में एक शनिवार पर भी अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके रूजगार में चली आ रही समस्याएं निश्चित रूप से दूर हो जाएंगे झाल झाल